जय हिंद दोस्तों, ताए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं chemistry का मोस्ट इंपोर्टेंट objective question. दोस्तों, अगर आप भी class 10th में हैं और 2024 में अगर आप एग्ज़ाम देने वाले हैं और साइंस में अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं, तो आज आइए आपको चैप्टर वाइज भौतिक विज्ञान जैसे कि फिजिक्स, chemistry एंड बायोलॉजी तीनों का most important objective VVI objective question आज हम आपको कराने वाले हैं। और इसमें जितना भी objective question है ये 2024 के पेपर में 100% लड़ेगा। अगर आप एक कमज़ोर स्टूडेंट हैं तो एक एक क्वेश्चन को आप आराम से पढ़ लीजिए, इसके बाद आपको कोई भी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज हम chemistry का दूसरा चैप्टर जो कि आपके सामने है, दूसरा चैप्टर अम्ल क्षारक एवं लवण, ये आपके बुक का चैप्टर है, ठीक है। और इसी का जितना मोस्ट इंपोर्टेंट objective question है वो सारा क्वेश्चन अभी हम आपको कराने वाले हैं, ठीक है। तो इससे पहले का फिजिक्स का हमारा यानी कि भौतिक विज्ञान का पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट है, उसको जाकर देख लीजिए, ठीक है। और chemistry का एक चैप्टर कंप्लीट था, वो भी बन गया है, उसको जाकर देख लीजिए। ये दूसरा चैप्टर है और दूसरा चैप्टर में एक एक क्वेश्चन को हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो जो स्टूडेंट नए हैं और वो चैनल पर पहली बार आए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियो जो है वो आप लोगों के पास पहुंचता रहे। और जो स्टूडेंट पढ़ लिए हैं उनके लिए ये टेस्ट का क्लास है, साथ ही साथ उसका जो है ये रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। और जो नए स्टूडेंट हैं उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है, इसको ज़रूर एक बार कर लें, क्योंकि इसमें पूरे एनसीईआरटी का ध्यान दीजिए, पूरे एनसीईआरटी का निचोड़ बताया गया है, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए कि जो फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो 90% जो है objective question वो आपके एनसीईआरटी बुक से दिया जाता है। तो इसमें जितना भी क्वेश्चन है वो सारा एनसीईआरटी से लिया गया है, ठीक है। तो जो स्टूडेंट पढ़ लिए हैं उनके लिए एक ऑप्शन है, आप लोग कमेंट बॉक्स में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो ज़रूर जवाब दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन श्री गणेश करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। जैसा कि आपके सामने है क्वेश्चन नंबर एक, और ध्यान दीजिएगा, बोला गया है कि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच जो है संभवतः क्या होगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा, जब कभी भी लाल लिटमस पत्र जो है वो नीला कर देगा तो उसका पीएच जो होगा ना वो संभवतः कितना हो जाएगा, याद रखिएगा वो हो जाएगा आपका 10, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल सही जवाब है। दोस्तों जो पहले से पढ़ लिए हैं वो जल्दी से देखते हैं कि आपका कितना सही हुआ और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए तो दूसरा क्वेश्चन है आपके सामने कि अल्कोहल में उबली पत्ती पर आयोडीन विलयन की कुछ बूंद डालने पर पत्ती का जो है रंग हो जाता है। ध्यान दीजिए दोस्तों, अल्कोहल में उबली पत्ती पर, जैसे कोई पत्ती को हम उबालते हैं, बॉयल करते हैं, तो उबालने वाली पत्ती पर जो है आयोडीन विलयन की अगर कुछ बूंद डाल देते हैं तो पत्ती का रंग कैसा हो जाएगा। आपके सामने ऑप्शन है और बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा नीला और काला, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री है कि अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग होता है? आपके सामने ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। अपच का उपचार करने के लिए जो है किस औषधि का उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है और इसमें जो बिल्कुल सही आंसर होगा वो हो जाएगा एंटीसिड, ऑप्शन नंबर सी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक है। ऑब्जेक्टिव इससे बाहर पेपर में नहीं आएगा, अगर ईमानदारी से अगर आप लोग एक बार याद कर लेते हैं और समझ जाते हैं तो फिर देखिए पेपर में कैसे आप लोग एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छोड़कर नहीं आइएगा, ठीक है। कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी इस बार साइंस में 95% मार्क्स लाएगा, ठीक ना। चलिए पहले जवाब दीजिएगा क्वेश्चन का, ठीक ना, पढ़ना जरूरी है। किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? दोस्तों याद रखिए उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है, ठीक है। उसके बाद हमारा होता है क्षारीय विलयन का, उसके बाद होता है अम्लीय विलयन का। अम्लीय विलयन का पीएच मान क्या होता है दोस्तों आपको हम बता दें, सबसे पहले तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सात। उदासीन का होता है सात या सात के बराबर, ठीक है। अम्लीय का क्या होगा सात से कम और क्षारीय का होगा सात से अधिक, याद रखिएगा, ठीक है। उदासीन विलयन का क्या हो जाएगा सात के बराबर, ठीक है। उसके बाद क्षारीय का हो जाएगा सात से अधिक, सात से अधिक, ठीक है। उसके बाद अम्लीय का हो जाएगा सात से कम, सात से कम। ये तीन क्वेश्चन जो है ना ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ उदासीन का बोला गया था तो सात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्नांकित में से कौन लवण है। आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें आपको पहचानना है। देखिए chemistry बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें फॉर्मूला भी आता है और वो भी आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है कि कौन लवण है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है और बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा के टू एस ओ फोर जो है वो हमारा क्या है, लवण है। क्या हो जाएगा के टू एस ओ फोर, ठीक है। चलिए के टू एस ओ फोर क्या है, लवण है, तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बोला गया किसी लाल तप्त आयरन पर जल वाष्प प्रवाहित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है। ध्यान दीजिए आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, और इसमें जो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा वो आपका हो जाएगा F E two O three, option number क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा, ध्यान दीजिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, F E three O four हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों। दोस्तों 2024 में अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं ना तो ऑब्जेक्टिव आप जानते हैं कि हर साल पूछा जाता है, और ऑब्जेक्टिव में अगर आप ए टू जेड क्वेश्चन करना चाहते हैं तो पूरे एनसीईआरटी को पढ़ लीजिए, ठीक है। आप हमसे पढ़िए, जहां से पढ़िए, लेकिन एनसीईआरटी से पढ़िए, पेपर में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। चलिए तो सात नंबर क्वेश्चन है कि हमारे शरीर में जो पीएच होता है वो कितने परास के बीच कार्य करता है। तो आपके सामने ऑप्शन है और इसमें बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सात से सात दशमलव आठ के बीच। हमारे शरीर का जो पीएच होता है ना वो सात से सात दशमलव आठ के बीच ये कार्य करता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आठ है कि बेकिंग पाउडर यानी कि सोडा का अनुसूत्र क्या है। बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र हम बोल रहे हैं आपको chemistry में दोस्तों फॉर्मूला जो होता है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आपको पूछा जाएगा फॉर्मूला, ठीक है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। चार पांच ऐसा फॉर्मूला है जो इंपॉर्टेंट है वो सारा हम आपको बताने वाले हैं, ठीक ना। तो बेकिंग पाउडर का जो है अनुसूत्र क्या होता है, आपके सामने ऑप्शन है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका N A H C O three, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ है कि निम्नलिखित में कौन जो है विजातीय यौगिक है। काफी शानदार क्वेश्चन है, इसका जवाब दीजिएगा, कौन विजातीय यौगिक है। क्लियर है ना। तो इसमें विजातीय यौगिक हमारा क्या हो जाएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस। क्या हो जाएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो हमारा विजातीय यौगिक होता है। क्लियर ना। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, बोला है निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान जो है क्षारक विलयन का मान देता है। हम अभी आपको बताए थे कि क्षारक का मान कौन देता है, जो सात से अधिक होता है। तो क्या दो होगा? नहीं। सात होगा? नहीं। छः होगा? नहीं। तेरह, बिल्कुल सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, तेरह, जो कि क्षारीय है हमारा, ठीक है। सात से अधिक होता है वो हमारा होता है क्षारीय, सात से कम होता है अम्लीय, सात के बराबर होता है उदासीन। ये तीन इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा और प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक निकाल कर देख लीजिए, हर साल पूछा जाता है, ठीक है। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि लिटमस विलयन जो बैंगनी रंग का रंजक होता है यह किस पदार्थ का बना होता है। काफी शानदार क्वेश्चन है और आपके सामने ऑप्शन है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा लिचेन का। क्या बना होता है, लिचेन का। ऑप्शन नंबर बी आपको याद रखना है। क्लियर है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह का जवाब दीजिए, क्या बोला गया इसमें, ध्यान दीजिए। निम्नलिखित में से कौन जो है द्विक्षारकीय अम्ल है, ठीक है। द्विक्षारकीय अम्ल आपको पहचानना है, आपके सामने चार ऑप्शन है और इसमें जो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा H two S O four, option number D हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए एकदम शानदार तरीके से केवल आपको पढ़ना है और देखना है, याद हो जाएगा आपको, बिल्कुल भी प्रेशर में नहीं आना कि हमको याद करना ही है। वीडियो है आपके सामने, एक बार नहीं दो बार, लेकिन इसको एग्जाम से पहले तक आपको पूरे चार्ट पोच के खत्म कर देना है, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर तेरह है कि जब सी ओ टू गैस को पानी में घोला जाता है तो विलयन का पीएच क्या होता है। तो विलयन का जो पीएच हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा सात से कम, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है ना। क्वेश्चन नंबर चौदह में देखिए बोला गया कि निम्नलिखित में किस विलयन का उपयोग जो है दीवारों की सफेदी कराने के लिए किया जाता है। काफी शानदार है, दीवार पर जो पेंट किया जाता है व्हाइट कलर का, वो किसका किया जाता है। आपके सामने चार ऑप्शन है और इसमें जो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा वो हो जाएगा सी ए ओ एच का whole twice, option number B जो है बिल्कुल सही जवाब होगा। इसी से हम क्या करते हैं, दीवार पर सफेदी करते हैं, यानी व्हाइट कलर का पेंट करते हैं, ठीक है, सी ए ओ एच का whole twice. Clear. Question number पंद्रह है कि निम्नलिखित में से कौन जो है बुझा हुआ चूना है। बुझा हुआ चूना का सूत्र देखिए आपके सामने है और ये इंपॉर्टेंट है। देखिए कुछ सूत्र है, ये सारा सूत्र हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए, क्योंकि अगर क्वेश्चन छोड़ के जाते हैं तो फिर ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा। बहुत सारा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें वही क्वेश्चन है जो आपके पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो निम्नलिखित में कौन बुझा हुआ चूना है, आपके सामने ऑप्शन है और इसमें बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर 16 है कि लवण N A two C O three का जो है जलीय विलयन का पीएच है, ये जलीय विलयन का पीएच क्या होता है? N A two C O three का जलीय विलयन का पीएच क्या होगा? आपके सामने चार ऑप्शन है, बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा सात से अधिक, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है ना? आइए अगला क्वेश्चन, एसेटिक अम्ल का जो है आईयूपीएसी नाम क्या है? एसेटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो आपके सामने ऑप्शन है, काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको जरूर आप लोग देख लीजिए सही ढंग से। तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा एथेनोइक अम्ल। क्या हो जाएगा? एथेनोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर ए। ये एसेटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एथेनोइक अम्ल। क्लियर। क्वेश्चन नंबर अठारह को देखिए, बोला गया है कि निम्नलिखित में कौन सा जो है आयन लाल लिटमस को नीला कर सकता है? देख लीजिए यहाँ पर लाल लिटमस को नीला कर सकता है और उसका विलयन का पीएच मान कितना होता है, तो हम आपको बताए थे क्वेश्चन नंबर एक में वो दस होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि कौन कर सकता है, तो आपके सामने चार ऑप्शन है और बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सी एल माइनस। क्या हो जाएगा? सी एल माइनस। और बताइएगा कि सी एल का जो है वो नाम क्या होता है, ठीक है, सी एल का जो है रासायनिक नाम क्या होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक ना। चलिए, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सॉरी, अब ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, ध्यान दीजिए, ऑप्शन नंबर बी होगा ओ एच माइनस। बोला गया है यहाँ पर कि लाल लिटमस को नीला कर सकता है, ये कौन है? ओ एच माइनस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? O H minus, option number B हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस। इसमें बोला गया है कि कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो इसका पीएच संभवतः क्या होगा? कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर सकता है या लाल कर देता है तो इसका पीएच संभवतः क्या होगा? तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा पाँच। क्या हो जाएगा? पाँच, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए बीस नंबर क्वेश्चन है कि ऑक्सैलिक अम्ल का जो है प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में कौन है? आपके सामने ऑप्शन है, जल्दी से जवाब दीजिए, जल्दी से जवाब दीजिए दोस्तों, आपके, आपके पास समय कम है और आपका एग्जाम बहुत नज़दीक है, इसलिए सभी सब्जेक्ट का objective question, short question, long question सारा चीज़ आपको कंप्लीट करके देने वाले हैं। मेरे साथ आपको एग्जाम तक रुकना होगा, ठीक है। चलिए, तो ऑक्सैलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत जो है वो कौन है? तो आपके सामने ऑप्शन है और बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा टमाटर, ऑप्शन नंबर बी। ये ऑक्सैलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि एक छात्र जो है जांच परख नली में लिए गए सोडियम बाइकार्बोनेट के तनु विलयन में सार्वभौम सूचक की कुछ बूंद मिलाता है तो निम्नलिखित में कौन सा रंग दिखेगा? काफी शानदार क्वेश्चन है और आपके सामने चार ऑप्शन भी दिया गया है। तो इसमें जो आपका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा नीला रंग का देता है। किस रंग का देता है? नीला रंग का, ऑप्शन नंबर ए। आइए अगला क्वेश्चन देखिए बाईस नंबर, प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसको हम पीओपी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इसी को हम पीओपी कहते हैं, इसी का फुल फॉर्म हो गया प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है? आपके सामने ऑप्शन है और हर साल ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है।
तो इसको तो आपको देख लेना है सही से। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक सूत्र होता है वो क्या होता है, तो वो होता है C A S O four half H two O, option number B, C A S O four half यानी कि one by two H two O, यानी हाइड्रोजन का आधा अणु इसमें मिलाया जाता है, ठीक है। चलो ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। आइए क्वेश्चन नंबर तेईस, जो स्टूडेंट पहले से पढ़ लिए हैं, देखिए आप लोग कितना तैयारी किए हैं, आपका टेस्ट चल रहा है, साथ ही साथ आपका रिवीजन भी हो जाएगा और कितना सही होगा अंत में आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, ठीक है। आपको केवल याद करने से नहीं होगा, आप रिवीजन कितना करते हैं और आपको रेगुलर उसको कितना याद करते हैं ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पढ़ लेने के लिए तो आप बहुत कुछ पढ़ लिए होंगे, लेकिन आपको याद कितना है ये इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, लिटमस जो है विलयन जब, लिटमस विलयन जब ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारकीय, यहाँ पर, यहाँ पर क्षारकीय हो जाएगा, तब यह किस रंग का होता है? जब कोई विलयन जो है ना तो अम्लीय होगा ना ही क्षारीय होगा, तब यह किस रंग का होगा? आपके सामने ऑप्शन है और बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा बैगनी रंग का होगा। किस रंग का होगा? बैगनी रंग का, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए चौबीस नंबर, कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी गंध अम्लीय या क्षारकीय, यहाँ पर देखिए क्षारकीय होगा, क्षारकीय माध्यम में बदल जाती है, तो इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें क्या कहते हैं? आपके सामने ऑप्शन है ना, आपके हिसाब से क्या सही होना चाहिए? तो बिल्कुल सही जवाब है ये गंधीय सूचक होता है। क्या होता है? गंधीय सूचक इसे कहते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस को देखिए, बोला है कि सभी धातुएं कार्बोनेट एवं हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं? आपके सामने ऑप्शन है और इसमें आपका सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा संगत लवण भी बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी बनाता है, जल भी बनाता है, यानी कि इनमें से सभी। तो आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, एसिटिक अम्ल का जो है प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में कौन है? ये काफी शानदार है। एसिटिक अम्ल का जो है स्रोत कौन है? प्राकृतिक स्रोत, प्राकृतिक स्रोत कौन है? आपके सामने ऑप्शन है और बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा सिरका। ये क्या है आपका एसिटिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, ठीक है, सिरका, ऑप्शन नंबर बी याद रखना है। क्लियर ना। आइए अगला क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, सिट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या है? सिट्रिक अम्ल किसमें पाया जाता है? आपके सामने ऑप्शन है, जल्दी से जवाब दीजिए। बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा संतरा, नींबू, जिसे खट्टा पदार्थ होता है उसमें आपका सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी। क्या क्या याद रखना है सिट्रिक अम्ल में? सिट्रिक अम्ल में संतरा और नींबू, यानी कि दोनों हो जाएगा, खट्टा पदार्थ है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, टार्टरिक अम्ल जो है ये किसमें पाया जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन है, जल्दी से जवाब दीजिए। जो स्टूडेंट पहले से पढ़े हैं उनके लिए ये इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है, चाहे आप कहीं से भी पढ़े हो, लेकिन आपको जवाब देना है। अगर आप जवाब दे देते हैं तो हम समझेंगे कि आप लोगों का तैयारी सही चल रहा है। और जो नए हैं उनके लिए ये बेस्ट क्लास है, एक एक क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, ठीक है। आप क्वेश्चन बैंक जब बनाएंगे ना, जब आप क्वेश्चन बैंक बनाएंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये सारा क्वेश्चन, तब आपको लगेगा कि नहीं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहले इसको पढ़िए और क्वेश्चन बैंक को आपको पढ़ना है, ठीक है, ताकि आपको लगे कि कितना क्वेश्चन बोर्ड से मिलेगा।
टार्टरिक अम्ल जो है ये किसमें पाया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इमली में। इमली में हमारा टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है, टार्टरिक अम्ल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर ना? आइए, लैक्टिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, काफी शानदार है। लीजिए, लैक्टिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या होता है? तो आपको याद रखना है दही। क्या याद रखना है? दही, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, दही में हमारा लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, चींटी के डंक और नेटल के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? जल्दी से जवाब दीजिए। चींटी के डंक में और नेटल के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आपके सामने ऑप्शन है ना, और देखिए कि इसमें कौन सा सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा मेथेनोइक अम्ल। क्या हो जाएगा? मेथेनोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, याद रखना है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि दांतों का क्षय कब प्रारंभ होता है? दांतों का क्षय कब प्रारंभ होता है, यानी कि दांतों का टूटना ये कब प्रारंभ होता है, आपके अंदर क्या होता है तो ये टूटना शुरू हो जाता है। तो मुंह का पीएच जो है पाँच से पाँच, पाँच दशमलव पाँच से अधिक होने पर, मुंह का पीएच पाँच दशमलव पाँच से कम होने पर, मुंह का पीएच सात से सात होने पर, या इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, जब मुंह का पीएच मान जो है वो पाँच दशमलव पाँच से कम हो जाता है, ठीक है, तो उस समय आपका, आपके दांतों का जो है क्षय होना प्रारंभ हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है। आइए बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि हमारे पेट यानी उदर से कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है। अब आपको लगता होगा कि पेट से कुछ नहीं मिलता है, नहीं, ये पेट से आपको अम्ल मिलता है, जिसको हम उदर कहते हैं, पेट को उदर कहते हैं, उदर। तो हमारे पेट से अम्ल उत्पन्न होता है और वो अम्ल क्या है, उसका नाम क्या है, तो आपके सामने ऑप्शन है और बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्या हो जाएगा? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी कि एच सी एल। क्या हो जाएगा? एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए, हमारे पेट में ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है उत्पन्न होता है खुद से, ठीक है, आप उसको उत्पन्न नहीं करते हैं। तैंतीस है कि धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम आपको बताए थे और अभी भी बोल रहे हैं कि आपको ये फॉर्मूला याद कर लेना है। अभी आप एक नोटबुक निकालकर उसमें जितना भी chemistry का इंपॉर्टेंट फॉर्मूला हम बता रहे हैं सभी को नोट करते जाइए, क्योंकि पेपर में जब आएगा ना क्वेश्चन तो आपको पंखा देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको डायरेक्ट गोला को रंगना है, ठीक ना। तो जो नहीं पढ़ेंगे उनको तो पंखा देखने के अलावा कोई उपाय नहीं है, ठीक है। अब आप लोग समझ गए होंगे कि पंखा कहाँ पर लगा होता है, आसमान में नहीं देखना है, ठीक है। चलिए, तो धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है, तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा N A two C O three ten H two O, यानी हाइड्रोजन का इसमें दस अणु है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये धोने का सोडा का जो है रासायनिक सूत्र है, याद रखिए N A two C O three into ten H two O, option number A सही जवाब होगा।
चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? यहाँ पर सूत्र नहीं पूछा गया है, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम पूछा गया है और आपके सामने ऑप्शन है और इसमें बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। क्या हो जाएगा? Sodium hydrogen carbonate, option number B हो जाएगा। क्लियर है ना? आइए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर है पैंतीस कि फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या है? फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, भर भर के इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसको आपको याद कर लेना है। फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम दोस्तों याद रखिएगा, इसका बिल्कुल सही जवाब होता है मेथेनोइक अम्ल। क्या होता है? मेथेनोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है ना? आइए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, बोला गया है कि जल की अस्थायी कठोरता को हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? जल की अस्थायी कठोरता को हटाने के लिए, जल जब फिक्स हो जाता है, कठोर हो जाता है, तो उसको हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने ऑप्शन है और इसका जो बिल्कुल सही जवाब होगा सौ प्रतिशत वो हो जाएगा धोने का सोडा। क्या हो जाएगा? धोने का सोडा का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन सैंतीस नंबर, सल्फेट अर्धहाइड्रेट या हेमीहाइड्रेट का अन्य नाम है। देखिए ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, ठीक है, ये तो हर बार पूछा, भर भर के पूछा जाता है। क्वेश्चन आपके सामने है कि सल्फेट अर्धहाइड्रेट या हेमीहाइड्रेट का अन्य नाम क्या है, इसका और नाम क्या होता है, ठीक है, और आप लोगों को पता भी होगा, जल्दी से जवाब दीजिए। जी हाँ, जो आप सोच रहे हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसी को हम क्या कहते हैं? सल्फेट अर्धहाइड्रेट या हेमीहाइड्रेट, ठीक है, इसी का नाम हो गया, ठीक है। जैसे गांव घर में आप लोगों का दो से चार नाम रहता है, उसी तरह से इसका भी नाम है। क्लियर है ना? हाँ, आइए क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि जिप्सम का जो है रासायनिक सूत्र क्या है? जिप्सम का रासायनिक सूत्र, देखिए ये भी मोस्ट vvi है, ठीक है, ये भी मोस्ट vvi है, इसको टिक कर लीजिए, ठीक ना। जिप्सम का ये हम कह रहे हैं ना, जितना ऑब्जेक्टिव हम दे रहे हैं ना आपको, किसी भी सब्जेक्ट का हो, ऐसा नहीं है कि साइंस का, ए टू जेड सब्जेक्ट का जो भी हम आपको ऑब्जेक्टिव देंगे वो सभी क्वेश्चन है होगा आपका एनसीईआरटी का, ठीक है, वो एनसीईआरटी का होगा और आपका 90% क्वेश्चन यहीं से आएगा, ठीक ना। तो इसीलिए सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन को पढ़ना है, ठीक है, एक दो क्वेश्चन को पढ़ने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। इसको पढ़िए, क्वेश्चन बैंक को पढ़िए, सारा खेल खत्म हो जाएगा। जिप्सम का रासायनिक सूत्र, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा पता है? सही जवाब हो जाएगा आपका C S O four two H two O, यानी हाइड्रोजन का दो अणु, ठीक है, जल का दो अणु, यानी कि C S O four two H two O, option number B याद रखना है। क्लियर ना? आइए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर है उनचालीस, बोला गया है कि अम्ल का पीएच मान होता है। दोस्तों देखिए बहुत सारे ऐसे क्लास आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे जो आपको एक सौ निन्यानवे, दो सौ निन्यानवे, तीन सौ निन्यानवे, ये इतना रुपए लेता है, मिलता क्या है, यही चीज मिलेगा आपको, इससे बाहर नहीं मिलेगा कुछ, ठीक है। लेकिन हम आपको दे रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल एक भी रुपये नहीं लेंगे, ठीक है। आप पढ़िए, ठीक है ना, पढ़ लीजिए, अच्छा मार्क्स लाइए, मेरे लिए यही सबसे इंपॉर्टेंट है। आपके लिए बिल्कुल एक भी रुपया नहीं लगेगा, ना ही हम आपको कभी बोले हैं कि आप हमको एक रुपया दीजिए या एक सौ निन्यानवे का ये बैच है क्रैश कोर्स का ले लीजिए, महामैराथन का, बिल्कुल नहीं, ये हम नहीं कर सकते हैं। केवल आप लोगों को पढ़ना है, हमसे जितना होगा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर आप लोगों के एग्जाम के लिए, भविष्य के लिए ये सारा चीज़ कंप्लीट करके देंगे, ठीक है। हमसे नहीं होगा तो हम आपको बोल देंगे कि नहीं होगा, लेकिन ईमानदारी से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो अम्ल का जो पीएच मान होता है वो क्या होता है, तो हम आपको बताए थे कि अम्ल का जो पीएच मान होता है वो सात से कम होता है। इसी को हम अम्लीय भी बोलते हैं। ऐसा नहीं है कि अम्ल अलग हो गया और अम्लीय अलग हो गया, ठीक है, बतवा सेम सेम है, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अम्ल का सात से कम होता है। क्लियर। आइए आज का लास्ट क्वेश्चन है और इसको भी उड़ा ही दीजिए। बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन जो है गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है। शानदार क्वेश्चन है और आपका अंतिम क्वेश्चन है, तो इसका जवाब सही होना चाहिए C C L two S O two C O two O two. तो इसका बिल्कुल सही जवाब क्या हो जाएगा, सी ओ टू। और सी ओ टू को क्या बोलते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बोलते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर है ना, तो आपको याद रखना है, क्लियर ना। चलिए, सी ओ टू का नाम क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड। बहुत सारे स्टूडेंट को ये भी नहीं पता होता कि सी ओ टू होता क्या है, ये एच टू ओ क्या है। अगर आप लोगों को पता होगा, जिनको नहीं पता है ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा किनको किनको एच टू ओ का जो है नाम नहीं पता है। एच टू ओ कहते हैं उसको जो कि जल हमारा जीवन है। जल का जो है रासायनिक सूत्र होता है एच टू ओ, ठीक है, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिला हुआ रहता है। तो दोस्तों इस तरह से 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर दिए हैं। आप इसको क्रैश कोर्स समझ लीजिए या महामैराथन क्लास समझ लीजिए, लेकिन ये क्लास तो इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो एक बार इसको जरूर फिर से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, और लगातार इसको देखते रहिएगा। जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, वो स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, ताकि आने वाला सभी वीडियो आप लोगों के पास पहुंचता रहे। साथ ही साथ आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट सूचना, जो स्टूडेंट मोटिवेशन वीडियो देखना चाहते हैं, ध्यान दीजिए, जो स्टूडेंट मोटिवेशन वीडियो देखना चाहते हैं और स्टूडेंट के लिए मोटिवेशन वीडियो देखना ज़रूरी भी है, तो आप जाइए इंस्टाग्राम पर सर्च कीजिएगा X Y Z motivation motivational fact, ठीक है, क्या सर्च करना है, X Y Z motivational fact. वहाँ पर आपको एक से एक शानदार, केवल स्टडी से रिलेटेड जितना भी मोटिवेशन वीडियो है वो सारा हम आप लोगों को करा रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं, चौदह हज़ार के लगभग स्टूडेंट वहाँ पर पहुँच गए हैं। आप भी जाइए और अपना प्यार दीजिए, उम्मीद करेंगे ज़रूर वहाँ पर आप लोगों का प्यार मिलेगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में, और मिलेंगे शानदार वीडियो के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।